स्टील ट्रेक अठारा में पीटियो फीचर के अगर बात करें आपको मिलता है MR-PTO माने मल्टी स्पीड रिवर्स पीटियो जैसे स्क्रीन में दर्शा आ गया है अलग-अलग गेर स्पीड में अलग-अलग PTO स्पीड आपको प्राप्त होता है आईए दोस्तों ये स्पीड कै कैसे प्राप्त करें उसको प्रैक्टिकली करके आपको दिखाते हैं MR-PTO प्राप्त करने के लिए PTO लीवर को आपको ट्रेक्टर के पीचे की तरफ रखना पड़ेगा यहां देख सकते हो जब आप पीचे की तरफ रखते हो PTO लीवर तो उसको हम only PTO mode भी कहते हैं मतलब ख PTO with drive mode में रखना पड़ेगा जब आप रोटर वेटर चलाना चाहते हो तो हाई लोग आप जब लोब में डालते हो तो लो स्पीड हो जाती है MRPTO की और जब इसको हाई में डालते हो तो हाई स्पीड हो जाती है लोग वाली स्पीड जब आपको प्राप्त करनी है तो लो में डाल लो और में गेर लीवर जब आप पहले गेर में डालते हो तो कितना स्पीड प्राप्त होता है देखिए दूसरे में डालते हैं तो कितना स्पीड प्राप्त होता है तीसरे में डालते हैं तो स्पीड देखिए और चौते में डालते हैं तो maximum स्पीड प्राप्त होते हैं लो में और जो खास फीचर है वो reverse है जब आप reverse में डालते हो तो PTO उल्टी दिशाम में घुमना स्टार्ट हो जाता है रेन सिलेक्शन लीवर को हाई में डालेंगे और इसकी अलग-अलग स्पीड में गेर लीवर को चेंज करके देखेंगे कैसे प्राप्त होता है में गेर लीवर जब आप पहले गेर में डालते हो तो कितना स्पीड प्राप्त होता है देखिए दूसरे में डालते हैं तो कितना speed प्राप्त होता है तीसरे में डालते हैं तो speed देखिए और चौते में डालते हैं तो maximum speed प्राप्त होते हैं और जो खास feature है वो reverse है जब आप reverse में डालते हो तो PTO उल्टी दिशा में गुमना start हो जाता है दोस्तों जैसे कि आपने देखा मल्टी रिवर्स PTO इस ट्रेक्टर में कैसे प्राप्त करना है अभी बात करेंगे इसकी इस्तमाल के बारे में अगर आप रोटोवेटर चलाना चाहोगे स्टील ट्रेक 18 में तो आप लो के दूसरी का गेर सेलेट करो PTO सिलेक्शन लिवर को PTO वित ड्राइव मोड में रखिएगा और इंजिन की आर्पियम 1800 से 1900 रखोगे तो रोटोवेटर आपका आसानी से चल जाएगा अभी बात करते हैं वाटर पंप या अल्टरनेटर चलानी का जो खड़े-खड़े ट्रेक्टर में आपको PTO की स्पीड प्राप्त करने है PTO सिलेक्शन लिवर आप रखिए ओनली PTO ड्राइव मोड में और हाई-लो गेर लिवर जो है वो हाई में रखिए और मन चाहा स्पीड आप मेन गेर लिवर को लगा के ले लीजिए